हर महीने आता है, सबको याद दिलाता है, हम सब की जुबानी है, बीटीएससी की कहानी है। जी हाँ दोस्तों, BTSC JE का फिर से एक बार लेटेस्ट न्यूज़ आ गया है, क्योंकि कल है 21 नवंबर 2023 और कल जो है फिर से अपना सुनवाई होने वाला है सुप्रीम कोर्ट में 21 नवंबर 2023 को BTSC JE के बारे में। लगातार छः महीने से सुनवाई होते जा रहा है सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन फाइनल डिसीजन नहीं आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर सब लोग उपस्थित नहीं हो पा रहे हैं, अच्छे तरीक़ा से यहाँ पर हियरिंग नहीं हो पा रहा है। तो फिर से कल एक डेट मिला है, चलिए उस डेट को देख लेते हैं कि कितने नंबर पर मिला है और आखिर क्या कुछ हो सकता है। तो फाइनली हम आ चुके हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के ऑफिशियल वेबसाइट पर और यहाँ आप देख सकते हैं कि अट्ठासी चौबीस अब्लिक दो हज़ार तेईस डायरी संख्या ओपन कर रखे हैं, जो कि हम लोग का केस नंबर है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डायरी नंबर अठारह अट्ठासी चौबीस अब्लिक दो हज़ार तेईस यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर फाइल हुआ था अट्ठाईस फरवरी 2023 को और इसका जो हेयरिंग है कल के डेट में है इक्कीस ग्यारह दो हज़ार तेईस, छियालीस नंबर सीरियल नंबर मिला है। तो कल जो है इसका सुनवाई हो जाएगा, क्योंकि पिछला बार भी हो गया था, ठीक है। लगभग पचास साठ केसेस सुने जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में डेली, ठीक है। तो इस बेसिस पर छियालीस नंबर पर है, तो यहाँ पर आशा लग रहा है कि यहाँ पर सुनवाई हो जाएगा। लेकिन बात निकल कर ये आता है कि क्या फिर से कल डेट एक्सटेंड होता है या कल फाइनल डिसीजन हो जाएगा, देखने वाली बात ये होता है। जैसे ही कोई अपडेट आएगा शाम में बता देंगे, ठीक है। अगर फाइनल डिसीजन हो जाता है तो यहाँ पर दो कंक्लूजन निकल के आता है। पहला कंक्लूजन ये है कि या तो पहले वाले वैकेंसी जो कि 2019 में आई थी तिरसठ सौ उनासी वो क्लियर हो जाएगी, या तो नए वैकेंसी के लिए रास्ता साफ हो जाएगा, जिसमें कि जिसमें सिक्स नाइन एट एट इतना वैकेंसी न्यू वैकेंसी आने का रास्ता साफ हो जाएगा। सिविल का मैं बात कर रहा हूँ, इतना सिर्फ सिविल का है, ठीक है। या तो पुराने वैकेंसी क्लियर होगा। तो देखने वाली बात यह होता है। अब आप लोग को क्या लगता है, नया वैकेंसी क्लियर होगा या फिर पुराना नया वैकेंसी आएगा या फिर पुराने वैकेंसी ही क्लियर हो जाएगा या फिर कल हियरिंग होगा नहीं, इस बेसिस पर कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। इसी तरह मिलते रहेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।